दोस्तों 2016 PCS 2016 में एक जो टॉपर थी जसजीत कौर मैडम, उनके बड़ा इंटरेस्टिंग इंटरव्यू मैंने पढ़ा था, वो मैं चाहता हूँ कि मैं डिस्कस करूँगा अभी आपसे। और उन उन्होंने जो मंत्र दिए, जो कितना गुरु मंत्र दिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है आप सबको जानना। दोस्तों जसजीत कौर मैम का वैसे जैसे मैंने सर्च किया उनके बारे में तो बहुत ज़्यादा उनको कवरेज नहीं मिल पाई। कुछ लोग ऐसा सिविल सर्विसेज में क्या होता है, टॉपर्स में भी कुछ टॉपर ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो जाते हैं और कुछ थोड़े कम हाईलाइट हो पाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि जो कम हाईलाइट हुए हैं तो उन, उनकी स्टोरीज़ नहीं है या कुछ बताने के लिए उनके पास नहीं है। जसजीत कौर मैम ने जो बताया है अपने इंटरव्यू में, जो मैंने एक इंटरव्यू पढ़ पाया था उनका, वो इंटरव्यू इतना इंपॉर्टेंट है, वो मंत्र इतना इंपॉर्टेंट है कि आप सबको जानना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों UPPCS 2016 में जब टॉपर बनी जसजीत कौर मैम, तो इन्होंने इंटरव्यू दिया, उसमें दो बातें बड़ी इंपॉर्टेंट बताई हैं। देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि जसजीत कौर मैम शादी के बाद उन्होंने तैयारी स्टार्ट की, ठीक है, शादी हो गई थी, थर्टी प्लस इनकी एज थी, जैसा आप फोटो में देख भी रहे हैं, थर्टी प्लस इनकी एज थी और इन्होंने तैयारी स्टार्ट की, ठीक है। अपने पहले अटैम्प्ट में इन्होंने क्वालिफाई की, इनके साथ में इनके हस्बैंड भी तैयारी करते थे, वो भी PCS बने हैं, ये टॉपर बन गई और थोड़ा उनकी रैंक थोड़ी पीछे आई है। तो आप पहली बात ये समझना जरूरी है कि अगर आप थर्टी प्लस भी हैं तो भी आप PCS बन सकते हो, ना सिर्फ PCS बन सकते हो बल्कि PCS टॉपर भी बन सकते हो। कई ऐसे उदाहरण हैं, जसजीत कौर मैम इस बात की बेहतरीन उदाहरण है कि age is just a number. जो लोग थर्टी प्लस हैं वो सोचते हैं यार PCS बन पाएंगे कि नहीं बन पाएंगे, क्या होगा, फैमिली है, शादी है, बच्चे हैं, नौकरी है। तो सबका एक ही जवाब है कि अगर आप में डिटर्मिनेशन है, हिम्मत है, तो आप भी PCS टॉपर बन सकते हो, टॉपर नॉट PCS ओनली, ठीक है। तो ये बात बहुत जानना जरूरी थी। दूसरी बात उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट बताई है, वो जानिएगा दोस्तों। उन्होंने बोला कि मैंने जो 2016 का पेपर दिया, अच्छा 2016 में क्या था कि मेंस का पेपर पोस्टपोन भी हुआ था, ठीक है, कुछ टाइम के लिए पोस्टपोन हुआ था। तो जैसे उन्होंने कहा कि उन्होंने कुछ नहीं किया, उन्होंने बस आंसर लिखते गई, लिखते गई, लिखते गई, लिखते गई, लिखते गए, उन्होंने कुछ और काम नहीं किया। उन्होंने जो भी अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट था उसके आंसर्स को बार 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 लिखते चली गई। दोस्तों UPPCS में यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, क्योंकि आप देखो जीएस में आप, आप तो खैर पैटर्न चेंज हो गया अठारह से, अब बहुत ज़्यादा डिस्क्रिप्टिव आ गया, अब तो बहुत ज़्यादा क्या, अब तो हर चीज़ डिस्क्रिप्टिव है, पहले डिस्क्रिप्टिव इतना नहीं होता था। तो आंसर राइटिंग बहुत इंपॉर्टेंट हो गई है। प्रॉब्लम क्या है, लोग क्या करते हैं, लोग पचासों तरह के PDF को डाउनलोड कर लेते हैं, पचासों तरह के कोचिंग के नोट्स को परचेज कर लेते हैं और पढ़ते जाते हैं, पढ़ते जाते हैं, पढ़ते जाते हैं, बट ये नहीं समझते कि जो वो पढ़ रहे हैं क्या वो उसको लिखने में कन्वर्ट कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। दोस्तों सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट काम ये कीजिएगा आप कि पढ़ो जितना, थोड़ा बहुत पढ़ाई कर लो, इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर लो, लेकिन उस, उस चीज़ को लिखो ज़रूर। जितना आप लिखोगे, जितना आप लिखोगे उतना आपके आंसर्स निकल के बाहर आएंगे, आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी। सबसे इंपॉर्टेंट ये डेवलप होगा। जैसे मान लीजिए मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया था कि अगर मान लो आपने वुमेन एम्पावरमेंट के बारे में लिखा, पढ़ा आपने और आपने आंसर लिखा, और अमूमन दो पन्ने का आंसर लिखा करो, लिखा करो आप, ठीक है, प्रैक्टिस टाइम में दो पन्ने का आंसर लिखा करो।
अब आपने आंसर लिखा दो पन्ने में, तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि आपका पास जो नॉलेज है वो कितनी कम बची है। जैसे मान लो दो पन्ने के अंदर ही तो लिख सकते हैं ना, ऐसा तो नहीं दस पन्ने यूज़ कर सकते हैं, दो पन्ने में आंसर लिखिएगा तो कितना जगह बच गई, कितना कंटेंट, थोड़ा सा और इन्फॉर्मेशन चाहिए, दस पंद्रह परसेंट चाहिए कि ज़्यादा कंटेंट की रिक्वायरमेंट है। तो जब आप आंसर्स लिखते हो तो सबसे पहले आपको ये समझ में आ जाता है कि आपके पास इन्फॉर्मेशन कितना कम है, और फिर आप उतनी ही चीज़ें पढ़ते हो। ऐसा नहीं कि आप पूरी किताबें पढ़े जा रहे हो, पढ़े जा रहे हो, PDF दुनिया भर के PDF डाउनलोड कर लिए और उनको पढ़े जा रहे हो और आंसर लिख ही नहीं रहे हो आप। तो जब आप आंसर्स लिखना शुरू करते हो तो आपको पहले तो अपनी नॉलेज के बारे में सही बात पता लगती है कि आपके अंदर कितनी नॉलेज है और कितनी ज़रूरत है, ये बात दो पता लगती है। तो जसजीत कौर मैम ने जो बताया कि लगातार उन्होंने लिखना शुरू किया है, तो यही मैं एडवाइस आपको दूंगा कि दोस्तों अगर आप PCS में सफल होना चाहते हो तो बस लिखते जाओ। आप जो भी इन्फॉर्मेशन आप ले रहे हो, <clears throat> और ज़रूरी नहीं कि किसी की टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लो, किसी की नोट्स ज्वाइन करो तभी आप लिखोगे, ऐसा नहीं। आप पेपर उठाओ, पेपर में आर्टिकल पढ़ते हो आप, उस आर्टिकल को अपने सोच के कि यार ये क्वेश्चन होगा तो, और सिंपल क्वेश्चन कि फला what is this what is that, जो भी ऐसे नॉर्मल तरीके से क्वेश्चन है उसको क्वेश्चन नॉर्मल सा क्वेश्चन लिखो, बहुत ज़्यादा टेक्निकल क्वेश्चन बनाने की जरूरत भी नहीं है। PCS में बहुत टेक्निकल क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं अभी फिलहाल, तो आप नॉर्मल तरीके से लिख दो और उसका ही फिर आप आर्टिकल पढ़ो पेपर में और फिर उस आर्टिकल को आंसर में कन्वर्ट करो। मेन चीज़ ये है कि आप आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करो। जितनी ज़्यादा आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करोगे तो आप उतना ज़्यादा आप अपने में श्योर होते जाओगे कि कितना आपको इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत बाकी पड़ रही है, और आंसर की फिर स्ट्रक्चरिंग पता लग जाती है, फिर आंसर की जो स्पीड होती है, पेस होती है। ऐसा तो नहीं कि फालतू चीज़ें लिख रहे हो, एक ही बार को बात को रिपीट करे जा रहे हो, तो वो चीज़ें आप खुद ही अपने आप एनालाइज कर लेते हो। और जब आप आंसर लिखो तो उसके बाद खुद पढ़ो उसको, और अगर आपको आंसर अपना ही आंसर मज़ा आ रहा है पढ़ने में तो समझ आइएगा कि फिर एग्जामिनर को भी मज़ा आएगा, ठीक है। और अपना आंसर पढ़ के आप मज़ा नहीं आ रहा तो फिर एग्जामिनर को मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मैं कहना चाहता था कि अभी चूंकि लोग मेंस को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं, तो दोस्तों मैं सिर्फ सबसे इंपॉर्टेंट बात कहूँगा कि जो भी आप syllabus के अकॉर्डिंग पेपर पढ़ रहे हो, मैगजीन पढ़ रहे हो, जो भी इन्फॉर्मेशन पढ़ रहे हो, उसको लिखने में ज़रूर कन्वर्ट करो आप। <clears throat> जब तक आप लिखने में कन्वर्ट नहीं करोगे आपको आंसर्स या अपनी नॉलेज के बारे में ज्ञात नहीं होगा कि आप कितना ज़्यादा आप कंटेंट आपके पास है या कितनी नॉलेज है। तो बस लिखते जाओ, जब जो मिल रहा है लिखते जाओ, हर हर चीज़ को आंसर्स के रूप में लिखते जाओ। कोई आपने डिबेट सुनी उसको आंसर के रूप में लिख दो, कोई कोई आपने पेपर का आर्टिकल पढ़ा उसको आंसर के रूप में लिख दो, आपने कोई बात डिस्कस की दोस्त वो आंसर के रूप में लिख दो। ये करते जाओगे, ये करते जाओगे दोस्तों, सफलता हंड्रेड हंड्रेड परसेंट मिलेगी आपको, हंड्रेड हंड्रेड परसेंट मिलेगी आपको। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। उम्मीद करता हूँ कि आपको कुछ इसमें से इंपॉर्टेंट चीज़ आपको जानने में जानने को मिली होंगी। कुछ और टॉपिक पे आप डिस्कस करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि मैं किसी ऐसे टॉपिक पे वीडियो बनाऊं जो आपको कंफ्यूज कर रहा है, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं उस टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, धन्यवाद।